हेलो भाई, मैं हूं आसिफ सुबहानी और अभी फ़िलहाल जिस गाड़ी में बैठा हुआ हूं ये है maruti suzuki fronx की सबसे टॉप वेरिएंट भाई, जो आती है अल्फ़ा नाम से, one litre turbo petrol manual के साथ। यार क्या प्राइस है भाई, इतनी महंगी गाड़ी कौन लेगा यार। तेरह लाख चालीस हज़ार रुपये करीब देकर fronx जैसी गाड़ी जो मतलब मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में भी नहीं आती है, बस ज़बरदस्ती का इस बलेनो को भाई घींच घाच कर थोड़ा बड़ा कर दिया गया है। ऐसी गाड़ी कौन लेगा यार। फीचर्स वीचर्स बेशक से आपको कंपनी वाले दे दें, क्योंकि इस सेगमेंट में आप देखते हो, आपको अगर दिखाएं तो भाई ये देखो तेरह लाख उनचालीस हज़ार रुपये आपको पड़ जा रही है इस वाली गाड़ी की जिसमें बैठा हुआ। बाहर साइड जाएंगे आपको फीचर्स भी दिखाएंगे कि तेरह उनचालीस में क्या दे रहे हैं ये मारुति वाले। इसके बगल में जाते हो तो भाई इसी प्राइस पॉइंट पर आपको वेन्यू की S X one point two litre manual night edition मिल सकती है यार तेरह लाख बयालीस हज़ार पर। और आगे बढ़ते हो इस सेगमेंट से, मतलब ये सारे जो भी दिखा रहा हूँ भाई ये fronx के ऊपर वाली सेगमेंट है। यहाँ पर आप आते हो यानी ब्रेजा के सेगमेंट की, तो भाई तेरह लाख छियासठ हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा सोनेट का H T K plus one point five diesel manual. और यहाँ आते हो नेक्सॉन को भी देखते हो तो भाई क्रिएटिव प्लस सनरूफ वाला वेरिएंट जो है वन पॉइंट टू टर्बो पेट्रोल, भाई ये है अपना वन लीटर टर्बो, ये वन पॉइंट टू टर्बो तेरह तिरपन यार, तो कौन लेगा भाई। इसीलिए कहते हैं कि fronx की ना जो नीचे वाली दो वेरिएंट है, चाहे वो सिग्मा हो डेल्टा हो, वहाँ तक तक भाई सही है, लेकिन दस लाख रुपए साढ़े दस लाख रुपए तक लगा दो तब सही माना जाएगा। लेकिन तेरह लाख चौदह लाख रुपए जब आप देने जाते हो तो आपके पास अच्छे खासे मतलब क्या कहें लाइन लग जाती है गाड़ी की इस सेगमेंट में। अच्छी अच्छी गाड़ी आपको मिल जाएगी, बड़ी बड़ी सी फीचर्स वीचर्स सेफ्टी वाले अच्छे खासे तगड़े तगड़े इंजन के साथ वो सारा चीज़ मिल जाता है। तो ये अपना सबसे टॉप वेरिएंट है। इंटीरियर में भी आएंगे बट पहले आ जाओ एक्सटीरियर, आपको एक्सटीरियर में दिखाते हैं यार फीचर्स यहाँ पर। तो ये अपना fronx का कुछ सेम कलर है, आपको बलेनो में भी मिल जाता है। फ्रंट में इस जगह मिल जाते हैं आपको डीआरएल इंडिकेटर आपके इसी के अंदर जलते हैं। हेडलैम्प का सेटअप ये रिफ्लेक्टर में एलईडी वाला मिलेगा, थ्री स्लॉट में बटा हुआ है। क्रोम कलर का यहाँ पर पट्टी मिल जाएगा, पियानो ब्लैक कलर का ग्रिल मिल जाएगा। फ्रंट में कैमरा मिल जाएगा, क्योंकि इसमें आपको मिलता है 360 कैमरा का सेटअप जो सेम बलेनो से उठाकर लिया गया है। गाड़ी में सेगमेंट में सबसे पहले इसी बलेनो के साथ आई थी। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं indicator, door handle same body colour के मिलेंगे, नीचे क्रोम कलर का आपको मिल जाएगा पट्टी, रूफ रेल्स मिल जाएगा, शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा। और पीछे साइड आते हो तो कनेक्टिंग वाला टेल लैम्प मिल जाता है, एलईडी वाला इंडिकेटर, ये सारा चीज़ तो भाई आपने देख रखा है। चार reverse parking sensors, rear camera, rear wiper, defogger, high mount stop lamp, spoiler. देखो फीचर्स में कोई कमी कसर नहीं है, अच्छे खासे तगड़े तगड़े से फीचर्स दे दिए गए हैं।
यहाँ पर आपको मिल जाता है अलॉय व्हील, जिसका टायर साइज मिलता है, ये भाई कहाँ गया, एक सौ पंचानवे बाई साठ आर सोलह इंच का। ग्राउंड क्लियरेंस भी अगर आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए, बलेनो वलेनो में प्रॉब्लम है तो आप इसे ले सकते हो। इसका निचला जो दो वेरिएंट है तो वो चीज़ लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बलेनो से अच्छा है कि आप ये ले लो। फीचर्स लगभग सेम मिल जाते हैं, बस जो ज़मीन से जो हाइट होता है ना वो थोड़ा ज़्यादा रहता है इसका, तो कहीं जाने में प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। यहाँ पर आपको कीलेस एंट्री का सेंसर मिल जाता है। यहाँ चाबी अपने पास, इसे प्रेस करो, ये हो जाते हैं भाई अनलॉक। अब आ जाओ गाड़ी के इंटीरियर में, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है सारा पावर विंडो से रिलेटेड कंट्रोल। ये सारा चीज़ तो यार कंपनी वाले इसके बेस वेरिएंट में भी देते हैं, सिर्फ इतना हटा दो, इतना जो आप कंट्रोल्स देख रहे हो ये बेस वेरिएंट में मिलेंगे। बस यहाँ ऐड हो जाता है ये सारा O R V M fold unfold करना है उनसे रिलेटेड। यहाँ पर लेदर मिल जाता है, यहाँ पर मिल जाता है आपको ये कौन <laughs> कलर, हाँ पियानो ब्लैक कलर का स्पीकर मिल जाता है, ट्विटर मिल जाता है, सीट में हाइट एडजस्टमेंट मिल जाता है। और ऐसा नहीं है कि सीट्स वीट्स आपको भाई लेदर वाले मिलने वाले हैं, सिंपल से मिलेंगे, कंपनी वाले सिर्फ लेदर दे देते हैं इस जगह। ये देख रहे हो, ये देख रहे हो लेदर, यहाँ पर लेदर नहीं है, ये हार्ड प्लास्टिक है, सिर्फ कलर जो है वो सेम मिलेगा। बस कुछ जो दिखावा टाइप का फीचर्स है, जैसे 360 कैमरा ही थोड़ी देर के लिए ले लेते हैं, इंजन स्टार्ट स्टॉप का कंट्रोल हो गया। जैसे 360 कैमरा की ही अगर बात कर ले तो ये व्यू वाली बटन प्रेस करते हो तो भाई कैमरा आपके हो जाते हैं स्टार्ट। तो देखो ये कैमरा वैमरा यार मतलब क्वालिटी अगर नहीं है ना तो बेकार है। पहले तो आपको मिलते थे इसमें भी काफ़ी सारे गाड़ी में, बट धीरे धीरे नेक्सॉन जैसे है उसमें अपग्रेड किया गया, धीरे धीरे क्वालिटी जो कैमरा की अब जो मिलती है नेक्सॉन में वो काफ़ी तगड़ी सी मिल जाती है। स्टीयरिंग व्हील लेदर रैप्ड वाला मिल जाएगा, पियानो ब्लैक कलर यहाँ पर मिलेगा, ये मिल जाएगा क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड बटन, ये मिलेगा आपका इस 9 इंच के इंफोटेनमेंट सिस्टम से रिलेटेड। अब कंपनी वाले भी भाई काफ़ी चतुर, ऐसा नहीं है कि इन्होंने मिड वेरिएंट में इस साइज़ का इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया हो, भाई ये देंगे तो सिर्फ टॉप वेरिएंट यानी अल्फा जो है ये लोगे तो ऐसे आपको भाई नहीं मिलने वाला है। Android Auto Apple CarPlay wireless connect हो जाएगा इस टच स्क्रीन के साथ। नीचे साइड में आपको वायरलेस चार्जिंग पैड वैड मिल जाता है, ये सब फीचर आप थोड़े देर के लिए सोनेट वॉनेट में मिल ही जाएगा, नेक्सॉन के भी टॉप वेरिएंट्स में मिल जाएंगे, बट फिर भाई पैसे एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। लेकिन जो मेन काम लायक फीचर है वो क्या है इस गाड़ी में, वो तो आप बता दो। इंजन में वैसा कोई ख़ास मज़ा नहीं, टर्बो बेशक से हो, माइलेज तो भाई गिरनी है ही, एच यू डी डिस्प्ले है, इसका कोई ख़ास यूज़ है नहीं। हाँ ये ऑटो डिमिंग I R V M जल्दी ब्रांड वाले देते नहीं, तो इस चीज़ में मारुति सुजुकी वाले भाई एक नंबर काफ़ी सही रहते हैं। यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर जैसा भी चीज़ नहीं मिलता है, हेलोजन वाला लैंप मिल जाएगा। इस जगह आपको वैनिटी मिरर विथ लाइट मिलता है, इस साइड भी आपको वैनिटी मिरर विथ लाइट मिल जाता है।
और क्या रह गया, ये आर्मरेस्ट है पतला सा, वैसे स्लाइड होता है तो ये इसको लेकर सही बात है। अंदर साइड में स्पेस भी मिल जाता है थोड़ा सा। इस जगह आपको कूल्ड ग्लो बॉक्स तो नहीं मिलेंगे बट लाइट ज़रूर मिल जाएंगे। एमआईडी जो है ये मिल जाता है तीन पार्ट में, एनालॉग में स्पीडोमीटर, एनालॉग में टेकोमीटर, इंजन हीट से related warning, fuel level indicator, बीच में एक डिस्प्ले, और ये भाई माइक्रो हाइब्रिड वाइब्रिड जो भी टेक्नोलॉजी है इनका उससे रिलेटेड है ये सारा चीज़। बट uh, सही कहा जाए तो ख़ास कोई ज़्यादा मतलब लॉजिकल टाइप का चीज़ है नहीं इसका, जो माइल्ड हाइब्रिड या फिर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड तो सही है, कंपनी वाले झूठ मूठ का एक दे देते हैं कि भाई हाइब्रिड है हाइब्रिड है। ये देखो भाई ये हाइब्रिड है, छोटा सा बैटरी वैटरी लगा देंगे, कह देंगे कि मेरा भाई हाइब्रिड वाली टेक्नोलॉजी वाली कार है। तो नो डाउट fronx काफ़ी ज़्यादा सेल्स हो रही है, बट निचली वाली वेरिएंट हो रही है, ये बात भी एक तरह से कड़वा सच है। ऐसा नहीं है कि तगड़े तगड़े टॉप टॉप वेरिएंट जो है वो आपको मार्केट में ज़्यादा देखने को मिलेंगे इसके। अब आ जाते हैं पीछे, चाबी देख लो यार, चाबी भी देख कर यार हंसी सा आता है। मतलब ये तो छोड़ो थोड़ी देर के लिए ठीक है, बड़ी बड़ी गाड़ी में भी इतनी छोटी सी चाबी आपको मिलती है। अब आते हो पीछे, ये अनलॉक करो, पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए एसी वेंट्स मिल जाएगा, चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा आपको दो, एक तो यूएसबी वाला है, दूसरा टाइप सी वाला है, और छः एयरबैग्स है, रीडिंग लैंप यहाँ पर भी है, ये भी भाई नॉर्मल हैलोजन है, ऐसा नहीं है कि एलईडी दे दिया हो। तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट, बीच में आर्म, भाई साहब आर्मरेस्ट भी नहीं है यार, क्या यार कंजूसी है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट तो ये तो बेस वेरिएंट से दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि टॉप वेरिएंट ले रहे हो तो ये कंपनी वाले आप पर एहसान कर रहे हैं। अब आ जाओ पीछे, वैसे यहाँ पर भी स्पीकर मिल जाता है, चार स्पीकर्स, दो आपको ट्विटर मिलेंगे, यहाँ पर भी लेदर सेम फिनिश में मिल जाता है। और बूट स्पेस इसका जो है ये है भाई 308 लीटर का, यहाँ है अपना बूट स्पेस। और बूट लैंप जो है ये आपको मैनुअली ऑन करना पड़ता है। ये भाई कैसे होगा, एक मिनट, हाँ ये इस तरीके से होगा। एक हुक यहाँ पर मिल जाता है, एक हुक यहाँ पर मिल जाता है। वैसे बूट स्पेस के मामले में भाई ये बलेनो से भी थोड़ी कम है, 318 उसमें, 308 इसमें मिलता है। और सीट जो है 60-40 फोल्ड अनफोल्ड वाला मिल जाएगा। बंद करो। अब आ जाओ भाई, ये आपको कीलेस एंट्री का सेंसर, इस चीज़ में मारुति सुजुकी वाले काफ़ी सही, को पैसेंजर साइड भी देंगे, ड्राइवर साइड तो देते ही हैं, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर भी देते हैं, उसमें भी कोई कमी कोताही नहीं है। भाई देखो अभी भी जो कस्टमर आए थे वो जा रहे हैं सिग्मा देखने, मतलब टॉप यार नहीं पसंद आएगा, इतना महंगा, इतना पैसा देना पड़ेगा। बोल रहे हैं कि चलो चलते हैं स्टॉक यार्ड में, वहीं दिखाते हैं आपको इसका सिग्मा वेरिएंट। कहे ना सबसे ज़्यादा आपको रोड पर ना इसका बेसी वेरिएंट, बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। तो ये है अपना वन लीटर का थ्री सिलेंडर वाला टर्बो पेट्रोल इंजन। पावर की बात बताएं तो ये पावर प्रोड्यूस करता है सौ पी एस का और एक सौ सैंतालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क करीब प्रोड्यूस कर देगा। बूस्टर जेट सुजुकी लिखा हुआ आता है, पैडिंग वैडिंग वैसे ये सारा चीज़ मिल जाएगा। तो भाई यही है गाड़ी, पेट्रोल इंजन, कुछ ऐसा पावर। अब 100 पी एस का जैसे दे रहा है, अगर आप नॉर्मली लेते हो 1.2 का नॉर्मल जो पेट्रोल इंजन आता है और भी गाड़ी के साथ, वो आपको देगा तिरासी पी एस का और 113 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क। देखो टर्बो के साथ पावर टॉर्क ज़्यादा है, लेकिन कहने का मतलब है कि 1.2 जो नेक्सॉन का टर्बो है वो इससे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। वेन्यू या फिर सोनेट आप डीजल पर जाओगे तो उसके जो इंजन का पावर है वो काफ़ी मतलब तगड़ा से मिल जाएगा। वैसे एलॉय व्हील का डिज़ाइन बहुत मस्त लगता है इसका। तो यही था भाई आपका गाड़ी maruti suzuki fronx का सबसे टॉप वेरिएंट। मिलते हैं भाई आपसे अगली वीडियो में। अगली वीडियो तक ड्राइव सेफ, बी सेफ।